इनका जो मुख्य उद्देश अभी तक विवेचना के दोरान समझ में आया है और जो सभी साक्षों को चीजों को देख करके प्रतीत हुआ है वह इनकी कहीं न कहीं व्यवस्वाइक प्रतीतनता को लेकर के माना जा सकता है जिसमें एक केबल से जुड़े कहीं व्यवस्वाइक को लेकर के और अन्य व्यवस्वाइक प्रतीतनता भी नकारी नहीं जा सकती साथ ही हो सकता है कि अन्य भी कोई ऐसा कारण हो सकते हैं पर अभी प्रमुक रूप से जो प्रतम दर्ष्टिया सामने आये हैं और जो अभी तक की जानकारी प्राप पुलिस को हुई है उस अनुसार ये जानकारी भी मिली है इसमें लगभग 30-35 लोगों को पुलिस ने ले करक अन्य टीमों के माध्यम से पूछताच की गई है और अभी भी इसके प्रयास आगे जारी है जो मरने वाले हैं उन्हें जो अपराद ही अभी तक चार नामजद हैं उसमें दीपक तमर और छोटु उर्फेजान के अपराद अधिक रिकॉर्ड सामने आये हैं अन्य के भी और खंगाले जा रहे हैं कि जिले या अन्य जिलों में कोई अपराद हो तो उनको भी निकाला जा रहा है